दोस्तों, लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त वाले उत्तर प्रदेश में अब देखिए क्या हो गया, जहां पर सब कुछ कंट्रोल करने वाले दम्भ भरते हैं कि यहां पर सब कुछ कंट्रोल है, यहां पर सब शांति ही शांति है। लेकिन अशांति तब मच गई दोस्तों जब लॉ एंड ऑर्डर के सामने, यानी उत्तर प्रदेश पुलिस के सामने BJP के महानगर उपाध्यक्ष सुबोध को घसीट घसीट कर मारा गया। और ये घसीटने वाले भी BJP से ही जुड़े लोग थे, लेकिन पुलिस वाले यहाँ पर कुछ कर ना सके। कल होली के रंग में दोस्तों भंग तब डला जब होली खेलते खेलते एक ही समुदाय के दो लोग आपस में ऐसे भिड़े ऐसे भिड़े कि अलीगढ़ पुलिस कुछ कर ना सकी। हालांकि जब मामला हाथ से जाता हुआ दिखाई दिया तब फिर अलीगढ़ पुलिस इस तरीके से इस मामले को शांत कराती हुई नजर आई है। नवजीवन की इस खबर को देखेंगे तो साफ तौर पर यहाँ पर लिखा जा रहा है कि कैसे जो है पुलिस वालों के सामने मारपीट हुई और फिर पुलिस जो है इस पूरे मामले में कैसे हस्तक्षेप करती हुई नजर आई। दरअसल दोस्तों, सूत्रों के मुताबिक ये पूरी घटना sub divisional magistrate Kuldeep Singh और अतिरिक्त जिला मजिस्ट्रेट के सामने हुई है। कुलदीप सिंह ने कहा कि ये घटना सब्जी मंडी जंक्शन पर हुई है। होली के जश्न के दौरान दो गुट आपस में भिड़ गए। पुलिस तुरंत मौके पर पहुंची और मामले को सुलझा लिया गया है। किसी भी पक्ष ने पुलिस में इस मारपीट की कोई शिकायत दर्ज नहीं कराई है। जिस तरीके का मारपीट का सोशल मीडिया पर वीडियो आया है उसको लेकर पुलिस के पास कोई भी कार्रवाई कराने नहीं आया है। और सबसे मजे की बात यह दोस्तों कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे घटना के वीडियो में दो समूहों के लोगों को हाथापाई करते हुए साफ तौर पर नजर दौड़ाया जा सकता है। साफ तौर पर दिखाई दिया जा रहा है कि दो समूह जो है आपस में कैसे लड़ रहे हैं और पुलिस को हस्तक्षेप करते हुए भी नजर आ रहा है। जब ये भीड़ और ये मामला शांत नहीं हो रहा था तो भीड़ को तितर बितर करने की पुलिस कोशिश करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपस में मारपीट करने वाले दोनों समूह के लोग एक ही समुदाय के हैं और बताया ये भी जा रहा है कि सभी BJP से ही जुड़े हुए हैं। जिस तरीके से होली में ये लोग लड़ रहे थे, मारपीट कर रहे थे और BJP के दोस्तों जो महानगर उपाध्यक्ष सुबोध हैं उनको जो घसीटा जा रहा है वो वीडियो में साफ तौर पर दिखाई दी जा रही है दोस्तों कि कैसे जो है मारपीट की जा रही है। अब आप देखिए कि होली के दिन किस तरीके से ये आपस में ही एक ही समुदाय के लोग लड़ रहे हैं, भिड़ रहे हैं। लेकिन कई तरीके से ये खबर जो है सोशल मीडिया पर वायरल की जा रही है और कहा जा रहा है कि देखिए होली के दिन भी ये लोग शांत नहीं हैं और किस तरीके से दूसरे कौम को बदनाम करने की कोशिश करते हैं कि दूसरे कौम के जो लोग हैं इस तरीके की हरकत करते हैं ताकि हिंदू समुदाय के लोग में अशांति फैल जाए, हिंदू समुदाय के त्यौहार को ख़राब कर दिया जाए। लेकिन यहाँ पर खुद आपस में भाजपा के ही लोग जो भाजपा से जुड़े हुए हैं वो मारपीट कर रहे हैं और इतनी हिम्मत नहीं है कि ये लोग जाकर पुलिस को कंप्लेन भी कर सके। जो वीडियो सामने आया इसका कंप्लेन किसी ने भी नहीं किया है कि भाई हमारे साथ गलत हुआ, हमारे साथ मारपीट हुई है, हमें घसीटा गया है। अब नहीं, इस तरीके की कोई खबर जब तक मैं पढ़ रही हूँ दोस्तों तब तक सामने नहीं आई है। पूरी तरीके से हमने गूगल पर भी सर्च किया तो दोनों ही तरफ से इस मामले को लेकर पुलिस में कोई तहरीर, कोई शिकायत दर्ज नहीं की गई है। उल्टा पुलिस वाले किस अश्ता पछता कर इन लोगों को बचाने के लिए सामने आए कि किस तरीके की हरकत कर रहे हैं, त्यौहार में कैसे रंगों के त्यौहार में भंग डालने की कोशिश कर रहे हैं। अब आप देखिए दोस्तों कि उत्तर प्रदेश हो या बिहार हो या हरियाणा हो, ऐसे तमाम राज्यों से ऐसी खबर आई है जहां होली पर हुड़दंग करते हुए कई सारे लोग नजर आए हैं। किस तरीके से मारपीट का वीडियो आपने सोशल मीडिया पर देखा है, हमने कई तस्वीरें देखी वीडियो कि गोली तक चलाने की कोशिश कर दी गई। बिहार में तो दोस्तों होली के दौरान जो है दो गुट आपस में लड़ रहे थे और फिर फायरिंग किया, जो ऊपर वीडियो बना रहा था एक शख्स, उसको गोली लग गई और तड़के उसकी मृत्यु हो गई। तो इस तरह की तमाम खबरें जो हैं होली वाले दिन निकलकर सामने आई है। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।